नमस्कार साथियों, सभी लोग जल्दी से जुड़ जाए और आज हम लोग neils bohr के महत्वपूर्ण कथन की चर्चा करने वाले हैं। तो सभी लोग जुड़ जाइए, जितने भी लोग हैं सब लोग जुड़िए और neils bohr के कथन की चर्चा हम लोग करेंगे। जुड़ जाइए जल्दी से, जल्दी से सब लोग जुड़िए, सब मजा आएगा। अभी जुड़ गए सभी को good evening, good evening to all. अभी हम लोग सीखेंगे neils bohr के महत्वपूर्ण कथन। neils bohr के महत्वपूर्ण कथन। हेडिंग बना लीजिए सब लोग, class 11 का chemistry है और हेडिंग बनाइए neils bohr atomic model में हम लोग हैं और neils bohr का जो atomic model है उसी का हम लोग पढ़ रहे हैं स्टेटमेंट, उसी का हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, स्टेटमेंट। हम लोग कहेंगे neils bohr का, neils bohr का महत्वपूर्ण कथन, महत्वपूर्ण कथन। इन हेडिंग बनाइए, important statement of Niels Bohr, important statements of Niels Bohr, Niels Bohr का महत्वपूर्ण कथन। देखो neils bohr साहब क्या बोलते हैं, सबसे पहला बात neils bohr का ये होता है कि इलेक्ट्रॉन जो है ना, इलेक्ट्रॉन जो है, ध्यान दीजिएगा, neils bohr का पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि neils bohr साहब जो हैं कहते हैं, बात कम कीजिए मालिक, neils bohr का, चलिए यादव जी है, है। पहला बात कहता है कि इलेक्ट्रॉन जो होता है ना, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर, नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार, ध्यान से सुनिएगा, वृत्ताकार कक्षा, जो सर्कुलर पाथ बना रहता है उसको ऑर्बिट बोलते हैं, वृत्ताकार कक्षा में, वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते हैं, लगाते हैं। यानी अगर इसको इंग्लिश में लिखा जाए कि electron rotates around the nucleus in a circular path, electron English भी लिख देते हैं, इंग्लिश में कहते हैं electron rotates around the nucleus in a circular circular path, यानी सर्कुलर पाथ पर इलेक्ट्रॉन जो है चक्कर लगाते रहता है। ठीक है, दूसरा बात यह है कि इलेक्ट्रॉन जब नाभिक के चारों ओर, ये देखो भैया ये आपका न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के चारों ओर जो है ये जो बनाए हैं उसको हम लोग बोलते हैं ऑर्बिट, कक्षा बोलते हैं। यही हमारा ऑर्बिट है, ऑर्बिट माने कक्षा। और इसमें इलेक्ट्रॉन जो है ना चक्कर लगाते रहता पूरा, क्या करता भैया, चक्कर लगाते रहता विदाउट इमिटिंग एनी एनर्जी। चक्कर घूम रहा है, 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 कोनो या तो ऊर्जा को ना तो त्याग करेगा ना ही लॉस करेगा, एकदम घूम रहा है तो घूम रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है, विदाउट इमिटिंग एनी एनर्जी, बिना किसी ऊर्जा के, बिना किसी ऊर्जा त्याग किए ग्रहण किए ही इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर क्या करता भैया, चक्कर लगाते रहता, चक्कर लगाते रहता, चक्कर लगाते रहता, घूमते रहता। पहला पॉइंट क्लियर हुआ सभी को। अगर कोई पूछेगा कि इसका महत्वपूर्ण कथन में बोलिए तो पहला बोलिएगा इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते हैं। पहला बात क्लियर, बोलो यस, बिल्कुल क्लियर। अब देखिए साथियों दूसरा बात क्या है, ये आपका दूसरा पॉइंट को समझने के लिए आपको ये समझना होगा, ये आपका न्यूक्लियस है यानी जिसको नाभिक कहते हैं, और ये पहली कक्षा है और ये मेरा दूसरी कक्षा है। ध्यान दीजिएगा, ये मेरा नाभिक है, नाभिक माने न्यूक्लियस, और ये मेरा कक्षा है, ये पहली कक्षा है। ध्यान दीजिएगा, पहली कक्षा है जिसको हम लोग फर्स्ट ऑर्बिट कहते हैं, फर्स्ट ऑर्बिट है जिसको हम लोग एन वन भी लिखेंगे, तो इसको हम लिख देते हैं एन वन पहली कक्षा, ये एन टू दूसरी कक्षा, ये एन टू है, इसको हम लोग बोलेंगे दूसरी कक्षा है। ये क्या बोलेंगे सर जी, ये दूसरी कक्षा है, यानी ये सेकेंड ऑर्बिट है। अब ध्यान दीजिएगा, अब यहां इसका एनर्जी लेवल ई वन है, इसका एनर्जी लेवल ई टू है। अभी क्या हुआ, एक इलेक्ट्रॉन जो है यहां पर है, यानी पहली कक्षा में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। यह इलेक्ट्रॉन चाह रहा है हम पहली कक्षा, यानी देखो भैया इसका बोलते हैं ई वन को, ई वन को बोलते हैं निम्न, निम्न ऊर्जा स्तर, यानी लो एनर्जी लेवल, और इसको बोलेंगे हाई एनर्जी लेवल, इसको बोलेंगे लो एनर्जी। ध्यान से समझिएगा सब लोग, low energy level, energy level आपका लो होगा, और इसको बोलेंगे high energy level, high energy लेवल, लो और हाई। अब इलेक्ट्रॉन चाहता है कि हम पहली कक्षा में है, फर्स्ट ऑर्बिट में है, हम जंप करें, हम दूसरी ऑर्बिट में जाना चाहेंगे। तो इलेक्ट्रॉन यहां से जंप करके चाहता हम दूसरी में चले जाएं। तो जब इलेक्ट्रॉन, ध्यान से सुनिएगा, जब एक इलेक्ट्रॉन पहली कक्षा से फर्स्ट ऑर्बिट से, ध्यान दो भैया ध्यान दो, जब इलेक्ट्रॉन पहली कक्षा से दूसरी कक्षा में फर्स्ट ऑर्बिट से सेकेंड ऑर्बिट में जंप करेगा तो इस अवस्था को कहते हैं उत्तेजित अवस्था। यानी इलेक्ट्रॉन जंप करेगा तब ना कूदेगा भैया, कूदेगा, कूद कूद के बोलो तो कूदेगा भैया तब ना, तो कूदने में क्या लगता है, एनर्जी लगेगा ना, एनर्जी लगेगा ना। जब इलेक्ट्रॉन पहली कक्षा से दूसरी कक्षा में जाएगा तो इस परमाणु को हम लोगों को बाहर से एनर्जी देना होगा, बाहर से एनर्जी देना होगा, तब जो है इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में पहुंचेगा, तब इलेक्ट्रॉन पहली कक्षा से जंप लगा के चलेगा दूसरी कक्षा में। यानी हम लोग यहां से हम लोग यहां से कह सकते हैं कि जब एक इलेक्ट्रॉन पहली कक्षा से दूसरी कक्षा में प्रवेश करती है, या हम लोग बोल सकते हैं निचली कक्षा से ऊपरी कक्षा में प्रवेश करती है, तो ऊर्जा का अवशोषण होता है परमाणु के द्वारा। यानी जब ऊर्जा लेगा तब तो ऊपर जाएगा, जब ऊर्जा लेगा तब तो ऊपर जाएगा, याद रखना इस बात को, जब एनर्जी लेगा तब ऊपर जाएगा। नहीं, इसी पॉइंट को अगर हम यहां लिखेंगे, अगर लिखना चाहेंगे दूसरा पॉइंट, जब इलेक्ट्रॉन जब इलेक्ट्रॉन पहली कक्षा से पहली कक्षा that means N one lower orbit से, या इसको निम्न कक्षा बोल सकते हैं, पहली कक्षा या निम्न कक्षा से दूसरी कक्षा यानी एन टू में प्रवेश करती है, प्रवेश करती है तो परमाणु द्वारा परमाणु द्वारा ऊर्जा का अवशोषण होता है, परमाणु द्वारा ऊर्जा का अवशोषण होता है। यानी एनर्जी लेगा। अब कितना एनर्जी लेगा, तो भैया यहां पर आपका तो डेली चेंज कर दो। जैसे मान लिया जाए इसका एनर्जी लेवल ई वन है, इसका एनर्जी लेवल ई टू है, इसका एनर्जी लेवल सात जूल है, यानी ये जो फर्स्ट ऑर्बिट है इसका सात जूल है, सेकेंड का दस जूल है। इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है सात जूल वाला में, ये चाहता है हम दस जूल वाला में जाएंगे, तो आपको बाहर से तीन जूल एनर्जी देना होगा। और जब बाहर से इस परमाणु को, इस एटम को तीन जूल एनर्जी आप दोगे, तब ये निचली कक्षा से पहुंच जाएगा ऊपरी कक्षा में, यानी लोअर ऑर्बिट से ये जंप लगा के चल जाएगा हायर ऑर्बिट में। तो यहां से पूछेगा कि ऊर्जा का अवशोषण कितना हुआ, कैसे निकालोगे, आपका ना फॉर्मूला है ना, डेल ई, डेल का मतलब चेंज, चेंज इन एनर्जी, तो हम लोग कहेंगे ज्यादा माइनस कम, यानी E two minus E one. E two minus E one से ऊर्जा का अवशोषण निकाल सकते हैं कि परमाणु कितना ऊर्जा का अवशोषण किया है, परमाणु ऊर्जा का कितना अवशोषण किया है, इसके आधार पर आप यहां पर बोल सकते हैं। बताइए सेकेंड इंस्टॉलमेंट, सेकेंड स्टेटमेंट आपको कथन हुआ, कथन जो है क्लियर हुआ कि जब इलेक्ट्रॉन पहली कक्षा यानी निचली कक्षा से दूसरी कक्षा में प्रवेश करती है तो परमाणु द्वारा ऊर्जा का अवशोषण होता है, यानी पर, परमाणु द्वारा ऊर्जा लिया जाता है। अब इसका उल्टा होगा, तीसरा पॉइंट में क्या होगा साथियों, तीसरा पॉइंट में अब इसका उल्टा होगा। उल्टा होगा कि बना लो फिगर, बना लो भैया, ये आपका न्यूक्लियस, ये फर्स्ट ऑर्बिट और ये सेकेंड ऑर्बिट। ध्यान दीजिए, ये हमारा N1 है, ये हमारा N2 है, इसका एनर्जी E1 होगा, इसका एनर्जी E2 होगा। अब इलेक्ट्रॉन को हम कहां लेकर चलते हैं, इलेक्ट्रॉन है आपका, ये देखिए सेकेंड ऑर्बिट में यहाँ इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन जंप करके नीचे आना चाहता है, यानी इसको कहते हैं निम्न कक्षा, निम्न कक्षा या पहली कक्षा N1, और इसको बोलते हैं उच्च कक्षा, उच्च कक्षा N2। तो भैया जब ऊपर से नीचे आएगा, यानी 10 जूल वाला में अब एग्जांपल लिए थे कि इलेक्ट्रॉन सेकेंड का मान लो, सेकेंड ऑर्बिट का एनर्जी लेवल है आपका 10 जूल, फर्स्ट वाले का है 7 जूल। अब 10 वाला से 7 वाला में आएगा, क्या करेंगे, 10 वाला से 7 जूल वाला में आएंगे तो यहां से बाहर आएगा एनर्जी, एनर्जी क्या होगा, ये रिलीज करेगा, यहां से एनर्जी रिलीज होगा, ऊर्जा का उत्सर्जन होगा। इसी पॉइंट को तीसरा बात में लिखेंगे, जब एक इलेक्ट्रॉन, ध्यान से सुनिएगा, जब एक इलेक्ट्रॉन ऊपरी कक्षा से, ऊपरी कक्षा यानी N2 से निचली कक्षा में, निचली कक्षा में प्रवेश करती है, प्रवेश करती है तो परमाणु द्वारा, परमाणु द्वारा ऊर्जा का उत्सर्जन होता है, परमाणु द्वारा ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। यानी ऊपर से नीचे आएगा, ऊपर से इलेक्ट्रॉन ऊपर में है, जंप करेगा तो एनर्जी जाएगा, बाहर निकलेगा। और यहां पर भी पूछेगा कि कितना एनर्जी जाएगा भाई, तो बोलना डेल ई बराबर निकाल लो E two minus E one के फॉर्मूला से, डेल ई बराबर E two minus E one. बताइए समझ में आ रही है बात? डेल ई बराबर क्या होगा, E two minus E one, del E बराबर E two minus E one.
क्लियर? तो पहला स्टेटमेंट देखिए, ध्यान से सुनिएगा, तीन स्टेटमेंट अभी बता चुके हैं। पहला स्टेटमेंट है कि इलेक्ट्रॉन जो है नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते हैं, ये पहला स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट है कि जब इलेक्ट्रॉन निचली कक्षा से ऊपरी कक्षा में जाता है तो परमाणु ऊर्जा का अवशोषण करता है, यानी परमाणु द्वारा ऊर्जा का अवशोषण होता है, यानी मतलब गेन करता है एनर्जी को। और थर्ड पॉइंट आपने ये देखा कि जब एक इलेक्ट्रॉन ऊपरी कक्षा से निचली कक्षा में प्रवेश करता है तो परमाणु जो है द्वारा ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। क्लियर हो गया। अब आते हैं चौथा पॉइंट की बात करते हैं, फोर पॉइंट, चौथा पॉइंट, लंबे समय तक, लंबे समय तक इलेक्ट्रॉन एक निश्चित, निश्चित ऊर्जा वाले, ऊर्जा वाले कक्षा में चक्कर लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं बिना, बिना किसी ऊर्जा के, ऊर्जा के त्याग या ग्रहण से, त्याग या ग्रहण से। याद होगा? मतलब लंबे समय तक इलेक्ट्रॉन जो है चक्कर लगाता है, लंबे समय तक इलेक्ट्रॉन जो है चक्कर लगाता है, ऊर्जा का ना तो लॉस होता है ना ही गेन होता है, घूम रहा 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 है। अगर नीचा से ऊपर जाएगा तो ऊर्जा लेगा, एनर्जी गेन करेगा। अगर ऊपर से नीचे जाएगा तो एनर्जी लॉस करेगा, एनर्जी जाएगा। तीन बात क्लियर हुआ? बोलिए सत्य प्रकाश भाई जी, कैसे है? ठीक ठाक है। अब आइए पांचवा, पांचवा पॉइंट बोलते हैं। पांचवा पॉइंट देखिए क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से न्यूमेरिकल आपके आते हैं। पांचवा पॉइंट ये कहता है इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन उस कक्षा में, उस कक्षा में चक्कर लगाता है, लगाता है जिसका, जिसका कोणीय संवेग, कोणीय संवेग को इंग्लिश में एंगुलर मोमेंटम कहते हैं। कोणीय संवेग इंग्लिश में बोलेंगे एंगुलर मोमेंटम।
जिसका कोणीय संवेग N H by N H by two pi होता है, N H by two pi होता है। यानी याद रखिएगा इलेक्ट्रॉन उसी कक्षा में चक्कर लगाएगा, इलेक्ट्रॉन उसी कक्षा में चक्कर लगाएगा जिसका कोणीय संवेग N H by two pi होता है। अर्थात साथियों हम कह सकते हैं कि कोणीय संवेग का फॉर्मूला है, कोणीय संवेग का जो है फॉर्मूला है N H by two pi, N H by two pi. Angular momentum का फॉर्मूला होता है N H by two pi. अब जहां पर देखिए वेयर, वेयर मतलब होता है जहां, जहां आपका एन है कक्षा की संख्या, एन क्या है भैया, कक्षा की संख्या है। एच को हम लोग बोलते हैं प्लांक स्थिरांक, प्लांक स्थिरांक, और इसका मान बताए थे साथियों six point six two five into ten to the power minus thirty four joule second, six point six two five into ten to the power minus thirty four joule second, ये एच का मान होता है, प्लांक स्थिरांक का मान होता है। और यहाँ जो पाई है तो पाई का मान जानिए रहे तीन दशमलव एक चार होता है। अब आपको यहां से क्वेश्चन भी पूछ देगा, एक क्वेश्चन भी पूछ देगा कि बताइए एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन पांचवी कक्षा में चक्कर लगा रहा है, इलेक्ट्रॉन जो है फिफ्थ ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा है, रोटेट कर रहा है, तो बताइए उसका एंगुलर मोमेंटम क्या होगा। तो जैसे पांचवी कक्षा कहा तो आपके मन में आएगा ओ एन बराबर फाइव, एन बराबर फाइव है तो सीधा लगा दो ना ए एम, एंगुलर मोमेंटम लगा दो ना, N H by two pi, तो एन के जगह पे लेंगे साथियों कितना five, five H by two pi होगा। या तो ये ऑप्शन में दिखेगा और नहीं तो फाइव बाई टू को आप लिख सकते हैं टू पॉइंट फाइव एच, नीचे में बचेगा पाई, ये भी आंसर आपका हो सकता। यानी सीधा आपको एंगुलर मोमेंटम का जब फॉर्मूला पूछेगा तो बोलना N H by two pi होता है। क्या बोलेंगे साथियों? गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सबको। क्या बोलेंगे? N H by two pi होता है, याद रखना N H by two pi होता है, N H by two pi होता है। अब यहां से आपको हो सकता है, देखिए कई तरह के क्वेश्चन हम लोग यहां से बना सकते हैं क्योंकि आप फॉर्मूला पढ़ चुके हो angular momentum equal to N H by two pi. अगर क्वेश्चन दे दिया कि एन का मान मान लीजिए सेवन है तो बताओ एंगुलर मोमेंटम क्या होगा, तो यहां से आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं कि एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला होता है N H by two pi, तो एन का वैल्यू रख दो सेवन, तो सेवन एच बाई हो जाएगा टू पाई, तो सेवन बाई टू को हम लोग क्या लिख सकते हैं थ्री पॉइंट फाइव, तो आंसर होगा थ्री पॉइंट फाइव नीचे में थ्री पॉइंट फाइव एच नीचे में पाई, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। या दूसरा टाइप का आपको क्वेश्चन यहां पर दिया रहेगा, दूसरा टाइप का भी क्वेश्चन आपको यहां पर दिए जा सकते हैं। सर क्लासेस की पीडीएफ कैसे मिलेगी? टेलीग्राम चैनल है chemistry point purnia का, उसमें भेज देते हैं टेलीग्राम ग्रुप में, अपना टेलीग्राम ग्रुप में देखिएगा।
दूसरा क्वेश्चन आपको कहेगा कि एंगुलर मोमेंटम दिया है, दूसरा टाइप का क्वेश्चन है कि एंगुलर मोमेंटम आपको दिया है 3.5 एच बाय पाई, ये आपको दिया है, और यहां पर आपको कहेगा calculate N, value of N, यानी ऑर्बिट बताइए इलेक्ट्रॉन किस कक्षा में चक्कर लगा रहा। पूछेगा एक इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग यानी एंगुलर मोमेंटम आपका 3.5 एच बाय पाई है, 3.5 एच बाय क्या है, पाई है, तो बताइए एन का वैल्यू क्या होगा। आप कहिएगा डरने का नहीं, अरे डरने का बात नहीं है जब pardeep Sir आपके साथ है। हैं? आपको एंगुलर मोमेंटम दिया, जानते हो ना, N H by two pi होता है, आपका दिया गया है एंगुलर मोमेंटम, तो एंगुलर मोमेंटम के जगह पे रख दो 3.5 H by pi equal to N H by two pi. इससे कंपेयर कर लो ना, तुलना कर लो ना, जो कटने वाला है कटा दो, पाई से पाई शहीद हो गया, पाई से पाई शहीद हो गया, उसके बाद देखो भैया एच से एच शहीद हो गया, यहां बचा 3.5 equal to N by two, इसके बट्टे में 1 लिख सकते हैं और इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं, तो हो जाएगा n equal to 3.5 into two, तो यानी आपका हो जाएगा 7, यानी इलेक्ट्रॉन सातवीं कक्षा में चक्कर लगा रहा था। कहाँ लगा रहा था? सातवीं कक्षा में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा था। इसका मतलब ये हुआ, ये पांच स्टेटमेंट आपको याद रखना है कि neils bohr का जो स्टेटमेंट है, पांच स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट है इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते रहता है। हाँ, दूसरा पॉइंट कहता है कि जब इलेक्ट्रॉन जो है पहली कक्षा से दूसरी कक्षा में प्रवेश करता है तो परमाणु द्वारा ऊर्जा का क्या होता है, अवशोषण होता है। तीसरा, जब ऊपर से इलेक्ट्रॉन नीचे, दैट मीन्स ऊपरी कक्षा से निचली कक्षा में आएगा तो एनर्जी रिलीज होगा, एनर्जी का उत्सर्जन होगा। चौथा पॉइंट है कि लंबे समय तक इलेक्ट्रॉन एक निश्चित कक्षा वाले में चक्कर लगाते हैं बिना किसी ऊर्जा के त्याग किए हुए या ग्रहण किए हुए। और पांचवा है इलेक्ट्रॉन उसी कक्षा में चक्कर लगाता है जिसका कोणीय संवेग N H by two pi होता है। और इस पर हम लोग न्यूमेरिकल भी कर दिए। बताइए यहां तक किसी को कोई दिक्कत है? अगर दिक्कत है तो बोलिए कि नहीं भाई साहब को कोई दिक्कत है? नहीं है ना? चलिए, तो आज की सभा को हम लोग यहीं विराम देते हैं। और इसका पीडीएफ का देखो भैया, हम जो है पीडीएफ बना लेते हैं, हम इसको तुरंत बना लेते हैं पीडीएफ। जब क्लास पढ़ाते हैं तो उसी टाइम में हम पीडीएफ बना देते हैं ताकि आपको परेशानी ना हो। और इसको जो है टेलीग्राम ग्रुप में भेज देते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप है chemistry point purnia, तो आप यहाँ पर आ हो गया, इसमें टेलीग्राम ग्रुप में आप जुड़िए। टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ के।
न, क्या लिखेंगे इसमें, neils bohr है ना, N E I L S, Niels Bohr statement, S T A T E, state, यही आपका चल जाएगा। नहीं, पाँच बजे से होती है, पाँच बजे से होती है। बच्चा सब नहीं जुड़ने के कारण जो है आप लोग मन से जुड़ोगे तब ना, तन मन धन से जुड़िएगा सब लोग। आप अपने सा, साथी को बोलिएगा तब ना। ये अलेवेंथ का नया बैच है, सब लोग बोलिए एक दूसरे को और सब लोग जुड़ने का प्रयास करिए। पाँच बजे ही हम आपको लाइव क्लास पढ़ाएंगे, ठीक है ना। चलिए आज के लिए इतना ही।